Hello guys, welcome back. So आज है संडे और संडे के दिन पे बहुत ज़्यादा स्पेशल बेनिफिशियल वीडियो आप सभी दोस्तों को यहाँ पर इसी एक Harsh crypto India YouTube channel पे मिलती रहती है, जहाँ से बहुत सारे दोस्तों को यहाँ पर बेनिफिट्स गेन करने में हेल्प होती रहती है। सो दोस्तों, कोर कॉइन्स की रिगार्डिंग भी बात करेंगे और साथ ही में बिटकॉइन के रिगार्डिंग भी बात करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि बिटकॉइन एक पेरेंट क्रिप्टो है और कोर जो है उसके ही बेसिस पे यहाँ पर डेवलप हो रहा है। ये भी बोल सकते हैं कि उससे ज़्यादा यहाँ पर टेक्निकलिटीज़ और एडवांस यहाँ पर फीचर्स का यूज़ किया जा रहा है, जैसे कि वेब थ्री हो गया, मेटावर्स हो गया, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कोर चेन की बिल्डिंग हो रही है। ठीक है, सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक जो हमने ट्वेल्व ईयर्स एगो बिटकॉइन जैसे इंट्रोड्यूस हुआ था मार्केट के अंदर, सो उस टाइम पे फोर बिटकॉइंस की प्राइस चल रही थी वन डॉलर, मतलब फोर बिटकॉइंस को मिलाकर एक डॉलर प्राइस बन रही थी। और आज आप लोग देख सकते हैं एक बीटीसी का प्राइस क्या चल रहा है। अभी तो फिलहाल इसके रिगार्डिंग प्राइस के रिगार्डिंग भी डिस्कशन करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कोर कॉइन को लेकर भी, क्योंकि सिर्फ 15 डेज बचे और 15 कोर कॉइन्स का भी कलेक्शन आप लोग कर लेते हैं तो आप लोगों को इसकी वैल्यू जो रहेगी लाखों में मिलेगी। सो आप लोग देख सकते हैं आपके स्क्रीन के ऊपर 12 ईयर्स एगो फोर बिटकॉइंस को मिलाकर प्राइस बन रही थी कितना, वन डॉलर, और आज की डेट में फोर बिटकॉइंस को मिलाकर प्राइस बन रही है सिक्सटी थाउजेंड डॉलर। और आप लोग देख सकते हैं अभी के टाइम पे फ्लक्चुएशंस कितना ज़्यादा वोलाटाइल मार्केट इस समय पे चल रहा है। और जैसे कि आप लोग डाउन ट्रेंड यहाँ पर अभी के समय पे देख सकते हैं। और जैसे कि हम लोग यहाँ पर ट्वेल्व आवर्स का या तो वीकली ग्राफ को ओपन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कितना ज़्यादा यहाँ पर कंसोलिडेशन मार्केट के अंदर चल रहा है बीटीसी के प्राइस को लेकर, यानी कि फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर के नीचे नहीं जाएगा। और फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर का जो जोन है फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड, सो इसको बहुत ज़्यादा अच्छे से सपोर्ट को इसने मेंटेन किया है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे रिसेंटली यहाँ पर जितना भी यहाँ पर प्राइस के अंदर डंप आया, जो एफ टी एक्स एक्सचेंज का मैटर सामने आया, जहाँ से यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पूरी तरह से कोलैप्स हुआ है एफ टी एक्स एक्सचेंज। और यहाँ पे बीटीसी के प्राइस के ऊपर भी इसका बड़ा इम्पैक्ट हुआ, क्योंकि एफ टी एक्स एक्सचेंज दुनिया का एक बहुत बड़ा रेप्यूटेड क्रिप्टो एक्सचेंज था, बट अभी के समय पे तो बिनांस ने उसको सीधा फ्लिप कर दिया है। तो आप लोग देख सकते हैं फिर भी फिर भी ट्वेल्व ईयर्स से पहले फोर बीटीसी को मिलाकर प्राइस बन रहा था कितना, वन डॉलर, और आज के डेट में सिक्सटी थाउजेंड डॉलर। अगर हम आईएनआर में कन्वर्ट करेंगे तो करीब करीब फोर्टी फाइव लाख रुपीज़ के अराउंड एक बीटीसी का प्राइस। तो आप लोग समझ सकते हैं बात के इंपॉर्टेंस को कि टाइम कितना ज़बरदस्त है यहाँ पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और पेशेंस कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस मार्केट के अंदर। अभी के समय पे जो दोस्तों यहाँ पर इस मार्केट के अंदर अभी भी ध्यान लगे रखे हैं वो यहाँ पर बहुत सारा पैसा कमाएंगे, बहुत सारा। और अभी के समय पे जो दोस्तों को लग, लग रहा है कि मार्केट डीप हो चुका है, डाउन हो चुका है, अभी कुछ मज़ा नहीं है, सो उन लोगों ने पास्ट को देखा नहीं है, हिस्ट्री रिपीट होता है। सो ये सारी चीज़ें यहाँ पर पता होना ज़रूरी है अगर आप लोग मार्केट में अभी भी स्टडी कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा अच्छे समय पे आप लोग यहाँ पर मार्केट में अटेंशन अपना दे रहे हैं। तो दोस्तों रिसीव कोर के ऊपर आपको क्लिक करते हुए चलना है। कब तक, फिफ्टीन डेज तक। फिफ्टीन डेज तक हमारा ये सबसे बड़ा टारगेट है कि जब भी आप लोग ओपन करेंगे दिन में एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार रिसीव कोर के ऊपर आपको टैप करते हुए चलना है, क्योंकि आप लोग अगर टैप नहीं करते वन फिफ्टी ब्लॉक्स कंप्लीट होने के बाद आपका सीधा अकाउंट नहीं, माइनिंग सस्पेंड हो सकता है।
अकाउंट की इन्फॉर्मेशन हमें बहुत सारे मेंबर्स ने कमेंट सेक्शन में बताई कि कुछ वीडियो में बताया जा रहा है कि आपका अकाउंट सस्पेंड हो सकता है, बट अकाउंट इजीली ऐसे सस्पेंड नहीं होगा। हाँ, कोई यहाँ पर फ्रॉड एक्टिविटी करेगा तो हो सकता है, बट कोर्स की माइनिंग यहाँ पर सस्पेंड हो जाती है, यानी कि आपकी कलेक्शन यहाँ पर रुक जाती है तो अर्निंग भी आपकी यहाँ पर पॉज हो जाती है। सो ऐसा आपको होने नहीं देना है। फिफ्टीन डेज तक आपको हमेशा रिसिप्ट कोर के ऊपर दो तीन बार दिन में टैप करते हुए चलना ही है, जिससे आपकी अर्निंग यहाँ पर कॉन्टिन्यूसली बनी रहे और आप लोग फिफ्टीन कोर कॉइन्स का भी कनेक्शन यहाँ पर कर लेते हैं। सो अभी के समय पे one Ethereum equivalent to one Ethereum यहाँ पर प्राइस बताई जा रही है एक कोर कॉइन की। सो हो सकती है उसके ऊपर भी यहाँ पर प्राइस जा सकती है आने वाले समय में, क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पर अच्छे अच्छे अपडेट्स हमारे सामने निकल कर आ रहे हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं Core Dao के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे अभी बहुत सारे अच्छे अच्छे कोलैबोरेशंस इनके चल रहे हैं मार्केट के अंदर लॉन्च होने से पहले, क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत तगड़ा हो रहा है और रिसेशन भी अभी के चलते जगह लेने की यहाँ पर कोशिश कर रहा है। बट ऐसा नहीं होगा, इसके चांसेस यही हैं कि यहाँ पर बड़े बड़े इन्वेस्टर्स अभी मार्केट के ऊपर ध्यान लगाए बैठे हैं कि यहाँ से मार्केट को पुल बैक फिर से किया जाए, क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक एक आर्टिकल के अंदर यहाँ पर बताया जा रहा है कि बिटकॉइन का टारगेट 2023 के अंदर क्या हो सकता है, will bitcoin hit dollar one hundred and ten K? Yes, ये बिल्कुल पॉसिबल है। तीन ऐसे रीजंस इन्होंने यहाँ पर बताए हैं जो कि बिटकॉइन को लेकर कंप्लीटली बुलिश है। तो आप लोग देख सकते हैं अभी के टाइम पे जो all time high bitcoin recently create किया था वो था सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर का। अभी फिर से क्या हो सकता है, एफ टी एक्स को लेकर जो मैटर सामने आया इसकी वजह से थोड़ा सा मार्केट के अंदर हमें फ्लिप मूवमेंट देखने को मिला, बट यहाँ से फिर से मार्केट पुल बैक हो सकता है, इसके बहुत ज़्यादा यहाँ पर चांसेस है। इंडिकेटर बुल डीप इकोस मार्च 2020, जैसे कि 2020 के अंदर ऐसे ही सेम यहाँ पर बुलिश कंडीशन यहाँ पर क्रिएट हुआ था। सबसे पहले यहाँ पर डंप आया था प्राइसेस के अंदर और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं बुलिश डाइवर्जेंस के अंदर अगर हम देखेंगे तो कितना बड़ा पंप हमें यहाँ पर रैपिड देखने को मिला, step by step step by step. और यूएस के अंदर अभी जो फेस्टिवल आ रहा है वो है क्रिसमस, उसके अंदर भी बहुत सारे दोस्त लोग ऐसे रहते हैं, बहुत सारे इन्वेस्टर्स ऐसे रहते हैं उस अच्छे समय पर शुभ दिन पर ये सारी चीज़ों के ऊपर फोकस करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग कुछ कलेक्शन एसेट्स हम लोगों के लिए कलेक्ट करें और फंड्स अपने वॉलेट के अंदर ऐड करें। सो हो सकता है कि आपको एक बार फिर से बुल रन यहाँ पर देखने को मिल सकता है। ये एक ग्राफ के अंदर भी आप लोग अच्छे से देख सकते हैं, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों 2013 में यहाँ पर कहाँ पर चल रहा था, पिक पॉइंट कहाँ पर आया था, उसके बाद मार्केट के अंदर डंप आया और डंप आने के बाद धीरे धीरे कंसोलिडेट करते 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 और एक बार अच्छे से यहाँ पर बहुत बड़ा स्पाइक हमें 2017 के अंदर देखने को मिला, जहाँ से भी बहुत सारे दोस्तों ने यहाँ से जो लोग ने मार्केट के अंदर से अटेंशन हटाया नहीं था वहाँ पे बहुत सारे दोस्तों ने प्रॉफिट को अर्न किया। उसके बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जैसे कि फिर से मार्केट के अंदर बियरिश मूवमेंट आना स्टार्ट हो गया। बियरिश मूवमेंट आने के बाद फिर से और एक बार हमें थोड़ा एक छोटा स्पाइक देखने को मिला, जैसे कि रिसेंटली यहाँ पर और जब भी बिटकॉइन सिक्सटी थाउजेंड डॉलर गया था, सिक्सटी वन थाउजेंड डॉलर, उसके बाद फिर से और एक बार sixty nine thousand dollar all time high create किया। So same as it is यहाँ पर भी ये सारी चीज़ें हो रही है। ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर आप लोगों ने देखा फिर से यहाँ पर स्पाइक मूवमेंट, यहाँ पर पिक मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिला। पिक मूवमेंट देखने के बाद फिर से बियरिश डिविजन्स यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। सो ये जो डिविजन्स है बियरिश डिविजन्स, ये मिटने वाला है जल्द से जल्द, ये मिटने के बहुत सारे चांसेस है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी यहाँ पर इस स्टेज में चल रहा है ना, सो यहाँ से मार्केट और फिर से और एक बार बुलिश मूवमेंट देखने को हमें मिल सकता है। सो ये पॉसिबल है, ठीक है, ये क्योंकि हिस्ट्री रिपीट होता है और ऐसे ही जो क्रिप्टोज है, जो इंटेंजिबल है चीज़ें, लोग इसमें बिलीव कर रहे हैं और बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस, अ, जो कि है इसको फॉलो भी कर रहे हैं और एडॉप्शन भी मार्केट को, मार्केट के अंदर इसको लेकर बहुत बड़े लेवल पे होने के चांसेस है, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा फ्यूचर है, बहुत बड़ा यहाँ पर टेक्नोलॉजी मतलब ब्लॉकचेन का यूज़ यूज़ करके ये सारी चीज़ों को क्रिएट किया गया है। तो ये सारा स्टडी और इसके टेक्निकल एनालिसिस के अकॉर्डिंग फिर से और एक बार हमें 2023 के अंदर मैसिव बुल रन यहाँ पर बिटकॉइन के प्राइस के अंदर देखने को मिलेगा। और ऐसा होता है तो बिटकॉइन इसके ऑल टाइम हाई मतलब ऑल टाइम हाई से ऊपर भी यहाँ पर और एक नया ऑल टाइम हाई क्रिएट कर सकता है वन हंड्रेड एंड टेन के डॉलर का। एक बहुत बड़ा अमाउंट होगा दोस्तों, एक करोड़ हो सकता है प्राइस अगर I N R में हम लोग देखेंगे एक बिटकॉइन का। देन ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर के बाद कोर कॉइन का मेननेट लॉन्च का कभी भी अनाउंसमेंट आ सकता है और अगर ऐसा होता है मेननेट लॉन्च हो जाता है, सारे अपडेट्स आपको Harsh crypto india यूसे के यूट्यूब चैनल पे मिलते रहेंगे ऑफिशियल कंटेंट के साथ, लाइव प्रोसेस के साथ। सो हो सकता है बिटकॉइन के प्राइस के अंदर और एक बार ऑल टाइम हाई बिटकॉइन का प्राइस क्रिएट करता है। सो कोर कॉइन का प्राइस टेन थाउजेंड डॉलर तक भी जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस है मेरे यारों, क्योंकि सप्लाई बहुत कम है, लिमिटेड सप्लाई, यूटिलिटीज़ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। Oracles, metaverse, pay fund, DeFi, NFT, DEX, DAO, bank, swap, stable coin, copyright, मतलब अनलिमिटेड ऐसे सारे यहाँ पर यूटिलिटीज़ होने वाले हैं जो कि कम्प्लीटली एक्सप्लोर कर जाएंगे और इसके प्राइस को कहाँ से कहाँ तक लेके जाएंगे। सो, एक कोर कॉइन भी आपके पास है तो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है, लाखों में इसकी प्राइस आपको मिलने वाली है। सो, आप लोग आपके opinions, views, points comment section में ज़रूर मेंशन करें। कमेंट सेक्शन में कोई भी स्कैमर अगर हमारे नाम से आपको रिप्लाई करता है तो बिल्कुल भी रिस्पॉन्ड ना करें।